नमस्कार दोस्तों, टार्गेट है में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तो, ICMH National Institute of Translational Virology and Aids Research Department of Health Research Center से भरती विग्यापन आ चुका है पुने ICMHC से दोस्तों भरती विग्यापन पब्लिस हुआ 24.5.2024 को चोबिस माई को इसके ऑफीसेल वेपसाइट पे इसको पब्लिस किया गया है यह इसका एड़वर्टाइजमेंट नमबर है और दोस्तो वाके इंटर्व्यू रेटन टेस्ट के माध्यम से आपका सेलेक्शन होगा इसमें लैब टेक्निसियन साथ में रिसर्च असिस्टेंट क यह और किसे आपको अप से क्वालिफिकेसर के करने आप तक बढ़ने बढ़ने स्पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने साथ में अपने दोस्तों क साथ भी सेयर करें और यह नोटिपिकेशन के और दोस्तों आप टेलीकरम को जोिन कर ले आपको नीचे description box में telegram channel का link मिल जाएगा वहाँ से आप easy तरीके से join हो सकते हैं तो दोस्तो बढ़ते हैं information की और इसमें post की बात करें तो research assistant के लिए first में post सामिल किया गया है total इसमें 5 post है general के लिए 3 है OBC के लिए 1, ST के लिए 1 और दोस्तो अलग-अलग center पे आपको इसमें posting मिलने वाला पूने के लिए 2 post है और नागपूर के लिए 1 post है Mumbai के लिए 2 post है 30 years आपको एजली मिरतीय जा रहा है और 31,000 पर मंत basis पे आपको salary दिया जाएगा qualification की बात करें तो आपके पास graduate in science system के साथ complete होना चाहिए अबेदन कर पाएंगे और इसमें selection दोस्तो आपका interview के basis पे होगा और अलग-अलग center पे आपका ये interview होगा यदि आप Mumbai के लिए आप एदन कर रहे हैं तो Mumbai में आपका ये interview होगा और जो candidate पूने और नागपूर के लिए apply करेंगे उनका ICMR पूने में interview होगा मैं full address आपको आँगे बताऊंगा आप लाज तक देखिएगा नेश्ट दोस्तो इसमें हम बात कर लेते हैं lab technician के लिए तो laboratory technician का ये post रहेगा total तीन post इसमें सामिल किया गया दो post general के लिए एक post OBC के लिए पूने के लिए एक post रहेगा नागफुर के लिए एक और Mumbai के लिए एक 30 years आपको एजली मिट दिया जा रहा 18,000 रुपए पर मंत बेसेश पर दोस्तों आपको salary इसमें दिया जाएगा इसमें जो candidate पूल्थ पास है science stream के साथ साथ में 2 years का diploma होगा जिनके पास medical laboratory technician का वो आवेदन कर पाएंगे इसमें और यदि आपके पास one year का DMLT plus one year का required experience है तो भी आप eligible रहेंगे तो दोस्तों इसमें DMLT वाले candidate आवेदन कर पाएंगे और जिनके पास one year का DMLT plus one year का experience होगा वो भी eligible रहेंगे और job location आपको मैं बता चुका मुंबई पुने और नागपूर में आपका job location रहेगा interview दोस्तों जो candidate मुंबई के लिए आवेदन करेंगे उनका 19 जुन को interview होगा और जो candidate नागपूर और पुने के लिए apply करेंगे उनका interview 21 जुन को होगा और सुबह ये interview होगा तो जो भी candidate eligible है और आप मुंबई से belong करते तो आप इस address पे अपने interview के लिए सामिल हो सकते आँगे मैं बताऊंगे interview में आपको कैसे सामिल होना apply कैसे करना और पुने के लिए दोस्तों जो candidate आप एजन करेंगे उनका address जुर रहेगा auditorium of ICMR National Institute of Translational Biology and Ads Research plot number 73 पुने में आपका ये interview conduct कराया जाएगा तो दो अलग-अलग center बताया जा रहा interview के लिए अब बात कर लेते हैं आपको interview में कैसे सामिल होना तो दोस्तों selection process में आपको बताया जा रहा depending upon the number of candidate written skill test will be conduct question paper will be on relevant subject matter of the concerned position तो दोस्तों यदि candidate अधिक होते हैं 30 place candidate एक post के लिए आते हैं तो आपको वहाँ पे written test skill test होगा और आपका written test होगा दोस्तों question paper के basis पे होगा और ये question आपके subject से related ही पूछा जाएगा और candidate दोस्तों अगर अधिक नहीं होगे तो आपका interview के basis पे सेलेक्शन हो जाएगा और apply केनने के लिए आपको बताया जा रहा है candidate must be present at the venue in time before 10 a.m. along with developed in sign application form with their bio data and all original document along with one set photocopy in group of their educational qualification, experience, age and identity तो दोस्तों आपको अपने bio data के साथ वहाँ पे present होना होगा आपको application form दिया जा रहा दोस्तों आपको उसको लेके वहाँ पे present होना होगा जो आपका यह application form है इसको फिल करके और इसमें सारे require document attach करके आपको वहाँ पे present होना होगा और one set दोस्तों photocopy भी लेके जाना होगा सभी document का इसके बाद आपको original certificate भी लेके जाना होगा सबसे पहले आपके document का verification होगा इसके बाद ही आपको interview में सामिल होने दिया जाएगा तो जोस्तों यदि आप eligible हैं तो आप इसमें आवेतन कर सकते हैं दोस्ते इंटर्वी पे आपका interview होगा मुंबई और पूने में आपका ये interview होगा और date timing में आपको बता चुका है laboratory technician के लिए जो candidate आप इतन करेंगे मुंबई के लिए उनका interview 19 जून को होगा सुबह सड़े 9 से सड़े 10 बजे आपका reporting टाइम रहेगा और दोस्तों जो candidate पूने और नागपूर के लिए apply करेंगे उनका interview 21 जून को होगा timing सेम रहेगा और सेम जो date है दोस्तों वो research assistant के लिए भी रहेगा मुंबई के लिए candidate 19 जून को जाएंगे और पूने और नागपूर के लिए 21 जून को आपका ये interview होगा अड्रेस मैं बता चुका हूँ notification का पीडियाप आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगा साथ में आप इसके official website के मादम से भी download कर सकते हैं आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पे ये पीडियाप और application जो form है वो भी मिल जाएगा तो यदि आपने जोइन नहीं कियें तो जोइन कर लें नीचे आपको description box में इसका link मिल जाएगा साथ में जानकारी अच्छी लगए हो दोस्तों तो like जरूर करें और अपने दोस्तों कसा share करें चैनल को यदि आपने अभी तक subscribe नहीं कियें ताइक यू सो मच